आगरा में लगातार बारिश देखने को मिल रही है, लेकिन बारिश के साथ ही ऐसे जानलेवा गड्ढे हो गए हैं जिसमें कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है और ये गड्ढे कहीं ना कहीं सरकारी संस्थाओं की पोल खोल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बारिश के दरमियान ये लतीफ़ कॉलोनी में ये जो गड्ढा हुआ है, गहराई और लंबाई चौड़ाई देख के समझा जा सकता है कि अगर कोई भी इसमें हादसा होता तो लोगों की इसमें जान भी जा सकती है। और अब ये मामला जब संज्ञान में आया तो नगर निगम ने इसमें कचरा भरने की कोशिश की है, लेकिन पूरी तरह से जिस तरह से इस गड्ढे को प्रॉपर इसमें मिट्टी भर के इसको प्रॉपर रोड का मरम्मती का जो काम होना चाहिए वो नहीं हुआ है। और जिनके घर पर ये, घर के सामने ये गड्ढा हुआ है वो हमारे साथ हैं। लतीफ़ जी, आप बताइए कि इदरीस जी, कि कब हुआ गड्ढा और कितना लंबा चौड़ा था, कुछ मिट्टी भी डाली गई है?
जी, मट्टी कल भरी गई है। कल ये करीब बीस फुट गहरा है और करीब पैंतीस फुट के करीब आकार में है ये। और रात में अचानक एकदम धंस गई थी ये, तो जिसकी मैंने सूचना नगर निगम को दी तो उन्होंने टाल मटोलने की कोशिश करी। पहले वो सिंचाई विभाग पे टाल रहे, कोई एडीए पे टाल रहा, कोई उस पर टाल, मतलब कोई अपने आप को जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। नगर निगम जलकल पे, जलकल पे स्मार्ट सिटी, स्मार्ट सिटी वाले मतलब अन्य विभागों पे टालते रहे।
एक दूसरे एजेंसीज पर डालकर कहीं ना कहीं जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहते हैं।
जी जी। फिर मैंने मैंने मैं इस को कंप्लेंट को योगी के पोर्टल पे डाला।
अच्छा, ई आर एस पर आपने डाला।
जी हाँ, तब कहीं जा कर के थोड़ी सुनवाई हुई।
जी,
तो सुनवाई नहीं, मजाक किया गया है।
सुनवाई क्या हुई है, मजाक हुआ है। आप देख सकते हैं कि इस तरह से गड्ढा अभी भी कहा जाए उसको भरा नहीं गया है। आ, कोई भी हादसा हो सकता है। और करीब आठ से दस फीट ये गहरा गड्ढा है, इसके साथ ही बीस से पच्चीस फीट इस लंबा ये गड्ढा है। आप समझ सकते हैं किस तरह से जो गंदगी है, कचरे है, कचरे को भरकर उस गड्ढे को भरने की कोशिश की गई है। और भी लोग हमारे साथ हैं, समाजवादी पार्टी के महानगर अध्यक्ष वाजिद निसार जी हमारे साथ हैं। आप बताइए कि ये क्या, ये तो एक सवाल खड़े कर रहा है कहीं ना कहीं सिस्टम पर।
देखिए, ये बहुत बड़ा सवाल है। आप देख रहे हैं जिस तरीके से गड्ढा हुआ, हमने कल भी इसकी मांग उठाई, मरम्मत की काम की और हमने आग्रह किया आगरा के प्रशासन को कि इस तरह की घटनाएं तमाम बार आगरा में हो चुकी हैं, कारें धंस चुकी हैं, स्कूल बस धंस चुकी हैं, लोग मर चुके हैं, घायल हो चुके हैं। कृपया करके ऐसी घटनाएं आगरा शहर में ना हो। कितना बड़ा गड्ढा, ये गड्ढा नहीं, इसको तो आप कुआं कह सकते हैं। ये सीवर बैठ गया, बिजली के यहाँ पर पूरे देख रहे हैं आप कितने तार जा रहे हैं, फाइव जी का टावर लगा था वो इसमें धसक गया, सारी चीज़ें ध्वस्त हो गई। हमारे इदरीस भाई का मकान आप देख रहे हैं रैम तक धसक के गिर गई, मतलब घर तक खतरे में आ गया।
रैम तक, हाँ,
यहाँ कॉलोनी में लोगों के।
घर तक खतरे में आ गया। देखिए तस्वीरों के जरिए दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से ये जो रैंप लगी हुई थी, बनाई गई है, उसकी जो टाइल्स भी हैं वो भी उखड़ गई हैं। कुल मिलाकर इस मामले में सवाल खड़े हो रहे हैं तमाम जो कहा जाए सिविक एजेंसीज पर, जिनकी जिम्मेदारी होती है कि डेवलपमेंट्स की। तो ऐसे में अब प्रशासन एक दूसरे पर कहीं ना कहीं कहा जाए जिम्मेदारी देकर दूसरे डिपार्टमेंट का मामला बताकर अपनी जिम्मेदारी से मुक्त होना चाहता है। लेकिन सवाल यही खड़े हो रहे हैं कि जिस तरीके से शहरों को स्मार्ट बनाने की बात हो रही है, लेकिन किस तरह से घटिया क्वालिटी से जो सड़कों का निर्माण होता है या कहा जाए जो सीवरेज की जो पाइपलाइन बिछाई जाती है और वो पूरी पोल बारिश में आकर खुल जाती है और कई दफ़ा तो ये गड्ढे जानलेवा हो जाते हैं। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.